अब उसके बाद अगला जो हेडिंग हम यहाँ पर पढ़ेंगे, अपने साथ हमेशा बुक लेकर चलिएगा ताकि हम जो जो चीजें यहाँ पर पढ़ रहे हैं ये सब चीजें आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन यहाँ पर जब मैं करूं तो आपको पता चले कि भाई बुक के किस कोने से कौन सी लाइन से हम इन चीजों को यहाँ पर डिस्कस करने वाले। तो अब Problems of Water Availability के बारे में अगर हम बात करेंगे, ठीक है, कि तो there is a scarcity of water in many regions of the world, ठीक है, जहां पर पानी की बहुत ज्यादा कमी है। स्कार्सिटी का मतलब यही होता है कि किसी चीज की यहां पर कमी होना। तो पानी आज के टाइम पीरियड पर अगर हम देखेंगे तो बहुत जगह पर जो है वो पानी की बहुत कमी है। जैसे अगर हम बात करेंगे, ये अफ्रीका है, है ना, अफ्रीका में, अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है, है ना, जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आपको भारत देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको श्रीलंका देखने को मिलेगा, ये मालदीव्स हो गया, इसके नीचे यहाँ पर ये जो कॉन्टिनेंट आपको देखने को मिलता है ये क्या है, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है। तो अफ्रीका में क्या होता है कि वो इक्वेटर के पास यहाँ पर लोकेटेड है, तो इस वजह से क्या होता है कि पानी वगैरह जो है वो बहुत इवेपोरेट होता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम यहाँ पर होती है, ठीक है। फिर उसके बाद वेस्ट एशिया की बात हो रही है, ठीक है। वेस्ट एशिया जब भी हम यहाँ पर देखेंगे तो इसमें यहाँ पर आपका जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज है, जैसे सऊदी अरेबिया हो गया, यूएई हो गया, कतर हो गया, बहरीन वगैरह, कतर हो गया, फिर उसके बाद ईरान हो गया, not Bahrain, Iran हो गया, ठीक है, इराक हो गया, ये सब चीजें वेस्ट एशिया में यहाँ पर देखने को मिलेगी। साउथ एशिया में अगर हम देखेंगे तो जैसे पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, इंडिया हो गया, ठीक है, उसके बाद बांग्लादेश हो गया, भूटान हो गया, नेपाल हो गया, मालदीव्स हो गया, श्रीलंका हो गया, ये सब साउथ एशियन कंट्रीज हैं। फिर उसके बाद वेस्टर्न यूएसए, ठीक है, वेस्टर्न यूएसए की बात अगर हम करेंगे तो आपको पता है कि ये तो यहाँ पर अफ्रीका है, है ना, ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर जो है ये नॉर्थ अमेरिका देखने को मिलेगा, नीचे साउथ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर आपको यूएसए देखने को मिलेगा, फिर आपको कनाडा देखने को मिलेगा, फिर आपको मैक्सिको देखने को मिलेगा। तो यूएसए में भी अगर हम देखेंगे तो यूएसए वाला जो पार्ट है, जो वेस्टर्न यूएसए वाला पार्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, वहां पर भी पानी की कमी है, ठीक है। फिर उसके बाद मैक्सिको यहाँ पर है, तो नॉर्थ वेस्ट जो मैक्सिको है वहां पर भी पानी की कमी है, ठीक है। साउथ अमेरिका में ये साउथ अमेरिका वाला कॉन्टिनेंट है जिसमें चिली वगैरह, ब्राजील है ना, फिर अर्जेंटीना वगैरह कंट्री आपको देखने को मिलती है, वहां पर भी है, ठीक है, प्रॉब्लम। उसके बाद फिर यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वाला जो रीजन है वहां पर भी अगर आप देखेंगे तो पानी आपको यहाँ पर कम देखने को मिलता है। तो इन सब जगह पर क्या है कि फ्रेश वाटर की जो सप्लाई यहाँ पर होनी चाहिए वो फ्रेश वाटर की सप्लाई उतने बड़े स्केल पर हो नहीं पा रही है, जिसकी वजह से रिक्वायरमेंट जो है वहां पर है पानी की, उनको हम यहाँ पर फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। Countries located in the climatic zones most susceptible to drought face great problems of the water scarcity. तो अब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि जहां पर क्लाइमेटिक जोन्स, जैसे अलग अलग तरीके की चीजें होती है ना, जैसे इक्वेटर वगैरह के पास जो यहाँ पर कंट्रीज होती है वहां पर रेनफॉल तो होती है, लेकिन उसके आसपास की जो एरिया है वहां पर क्या होता है, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होने की वजह से आप ये कह सकते हैं कि ड्रॉट वगैरह की प्रॉब्लम भी यहाँ पर आ जाती है, है ना, सूखा वगैरह भी पड़ जाता है। जैसे अगर आप देखेंगे हमारे यहाँ पर भी राजस्थान, महाराष्ट्र हो गया, आंध्र प्रदेश वगैरह वाले जो एरिया होते हैं वहां पर अगर आप देखोगे तो ड्रॉट की सिचुएशन भी देखने को मिलती है, मतलब बारिश वगैरह नहीं होती है, जिसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि वहां पर वाटर स्कार्सिटी जो है वो आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। अब जैसे क्या होता है कि कुछ नदियां होती हैं, ठीक है, जिनको अगर आप देखोगे तो उसमें पानी ज्यादा होता है, लेकिन कुछ नदियां ऐसी होती हैं जो सूख जाती हैं। जैसे आपने सुना होगा राजस्थान में एक नदी है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है लूनी रिवर, ठीक है। अब लूनी रिवर क्या है कि लूनी रिवर बीच में फ्लो करते करते ही सूख जाती है।
है ना, तो ये किसी रिवर से जाकर मिल नहीं पाती है, थोड़ी दूर तक चलेगी चलेगी, कुछ टाइम के बाद जो है वो यहाँ पर सूख जाती हुई आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये लूनी रिवर जो है ये राजस्थान में देखने को मिलती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात अगर आप देखोगे तो जैसे अभी यहाँ पर क्या है कि केन बेतवा रिवर है ना, केन बेतवा रिवर जो है मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश को यहाँ पर बेनिफिट पहुंचाती है दोनों रिवर्स। तो इनको यहाँ पर क्या किया जा रहा है, इनको लिंक किया जा रहा है, मतलब एक रिवर में पानी थोड़ा ज्यादा है, दूसरी रिवर में पानी थोड़ा कम है, तो जो बुंदेलखंड वाला रीजन आपको यूपी में और एमपी में देखने को मिलेगा, उनको हम यहाँ पर क्या करेंगे, इन रिवर को आपस में जोड़कर कैनल वगैरह बनाएंगे, इस तरीके से इन दोनों रिवर्स को जोड़कर जो वाटर की कमी है उसको हम यहाँ पर फुलफिल करने वाले हैं, क्योंकि वही सब चीजें जो है वो एग्रीकल्चर वगैरह में भी यहाँ पर यूज होंगी, है ना। तो जो भी कंट्रीज यहाँ पर क्लाइमेटिक जोन्स में आपको देखने को मिलेंगी, वहां पर क्या होता है कि आप ये कह सकते हैं कि वाटर की जो प्रॉब्लम है वो आपको एक बड़े स्केल पर देखने को मिलती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन लिखा है कि have you ever heard about a water market, मतलब कि पानी का भी मार्केट है, ठीक है। क्या आपने इसके बारे में कभी सुना है क्या? तो यहाँ पर क्या है कि अमरेली सिटी है सौराष्ट्र में, ठीक है। तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है आपकी सौराष्ट्र के बारे में। तो सौराष्ट्र जो है गुजरात का पार्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि Amreli city in Saurashtra region with a population of 1.25 lakhs in the completely dependent on purchasing water from the nearby talukas, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं कि जो अमरेली सिटी यहाँ पर है, यहाँ पर पानी आपको खरीदना ही पड़ता है, यहाँ पर पानी जो है वो बहुत मात्रा में यहाँ पर अवेलेबल नहीं। तो आसपास की जो तालुकास वगैरह होते हैं, जो विलेज वगैरह से थोड़ा बड़े लेवल पर आपको देखने को मिलती है जगह, वहां से ये लोग क्या करते हैं कि वहां से ये लोग पानी वगैरह जो है वो यहाँ पर खरीदते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और बेसिकली यहाँ पर क्या है कि जो गुजरात वगैरह का जो रीजन यहाँ पर है ना, उसको हम सौराष्ट्र यहाँ पर कहते हैं। तो सौराष्ट्र जो है वो गुजरात का ही पार्ट आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि पानी बिल्कुल नहीं है, तो ये आसपास के जो क्षेत्र होते हैं, रीजन्स होते हैं, वहां से क्या करते हैं कि ये पानी को परचेस करते हैं। Thus water shortage may be consequence of the variation in the seasonal or annual precipitation or the scarcity is caused by the over exploitation and contamination of water resources, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि हम ये बोलते हैं कि वाटर शॉर्टेज यहाँ पर हो रही है, ठीक है, तो वाटर शॉर्टेज जो है ना उसके दो तीन यहाँ पर कारण है। पहली बात अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि वेरिएशन इन द सीजनल और एनुअल प्रेसिपिटेशन, ठीक है, मतलब एनुअल प्रेसिपिटेशन का बेसिक मतलब यहाँ पर ये हुआ रेनफॉल। अगर रेनफॉल यहाँ पर सफिशिएंट अमाउंट पे होगा तब तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर मान लीजिए कि वेरिएशन यहाँ पर हो रहा है, रेनफॉल बहुत ज़्यादा लेवल पर आपको देखने को नहीं मिल रही है, जितनी पानी की यहाँ पर पहले आवश्यकता होती थी वो पानी की रिक्वायरमेंट रेनफॉल फुलफिल नहीं कर रहा है, तो सूखा पड़ेगा ही, पानी की प्रॉब्लम जो है वो आपको देखने को मिलेगी ही। दूसरी बात यहाँ पर क्या होता है कि कई जगह पर अगर आप देखेंगे ना, पानी का ओवर एक्सप्लॉयटेशन होता है, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा किसी चीज़ का प्रयोग करना, है ना, या फिर आप ये कह सकते हैं कंटेमिनेशन। कंटेमिनेशन का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर क्या हो रही हैं, गंदी हो रही हैं, है ना। जैसे पॉल्यूशन वगैरह अगर आप देखोगे तो अगर कोई चीज़ पहले यहाँ पर यूज होती थी लेकिन आज के टाइम पीरियड पर पॉल्यूशन की वजह से उस चीज़ का हम यहाँ पर प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर गंदा पानी हो गया तो उसका हम कैसे यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, उसका यूज़ थोड़ा ना हो पाएगा। तो इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि ओवरऑल हमको यहाँ पर वाटर शॉर्टेज जो है वो देखने को मिलेगी। तो इस पॉइंट को भी हमको यहाँ पर समझना है कि वाटर शॉर्टेज के यहाँ पर क्या-क्या रीजन यहाँ पर हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको पानी की कमी यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो I hope ये सारे कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहे होंगे।